ठीक है, और अब हम लोग पढ़ते हैं आनुवंशिक कूट या आनुवंशिक प्रकूट या आनुवंशिक कोड क्या होता है। ठीक है, तो आनुवंशिक कूट कहे तब भी यही प्रश्न का उत्तर रहेगा, आनुवंशिक प्रकूट कहे तब भी यही, आनुवंशिक कोड कहे तब भी यही। ठीक है, लेकिन ध्यान देना है आप लोगों को, ध्यान क्या देना रहेगा इसमें कि अगर पूछता है एक या दो नंबर में तो बस यहीं तक आपको लिखना रहेगा। अगर पूछता है एक या दो नंबर में तो यहीं तक लिखना रहेगा आप लोगों को। अगर बढ़ाता है तीन नंबर या चार नंबर में या पाँच नंबर में तो इसी को सही से हम लोग डिफाइन करेंगे। ठीक है, या इस, इसको भी सही से डिफाइन करेंगे। इसको सही से डिफाइन करने के बाद हम इन सभी पॉइंटों के यानी कि आनुवंशिक कूट की विशेषताओं को भी सही से हम डिफाइन कर लेंगे। तो जैसा प्रश्न वैसे आपको उत्तर देना है, ये आपको ध्यान रखना होगा पहले। ठीक है, प्रश्न के हिसाब से प्रश्न का जो अंक होगा, कितने नंबर का प्रश्न है उसके हिसाब से हमको लिखना होगा। ठीक है, परीक्षा में ये आपको बहुत अच्छी तरह से ध्यान देना है, नहीं तो दिक्कत ज़्यादा समस्या आएगी। तो यहाँ पर पहले हम जान लेते हैं कि आनुवंशिक कूट होता क्या है या आनुवंशिक कोड क्या होता है। तो आप लोग पढ़े होंगे डीएनए में नाइट्रोजन क्षारक, नाइट्रोजन बेस पढ़े होंगे, adenine, guanine, cytosine, thymine, uracil, ये सभी ना। तो बस इसी को ध्यान देना है, adenine, guanine, cytosine, thymine, uracil सब पढ़े आप लोग, चार पाँच ठो नाइट्रोजन बेस, इसी को ध्यान देना है। तो यहाँ पर देखिए आनुवंशिक कूट का मतलब ये होता है, पहले हम जान लेते हैं कि आनुवंशिक कूट की खोज किसने किया था। तो आप देखिए आनुवंशिक कूट की खोज जे एच मैथाई, ओकावा, हाली, खुराना और निरनबर्ग ने किया था सन उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। तो इतने लोगों ने मिलकर खोज किया था आनुवंशिक कूट की। लेकिन अगर आपको ऑप्शन में आता है तो मैथाई और निरनबर्ग मारेंगे हम लोग। ठीक है, ट्रिक जब रहेगा आपको ऑप्शन में मिलेगा तो मैथाई और निरनबर्ग मारेंगे। अगर आपको सबका नाम नहीं पता है तो इन दोनों तीनों का, इन तीनों का नाम जरूर याद रखिएगा, मैथाई, खुराना और निरनबर्ग का। तो आप लिखेंगे कि आनुवंशिक प्रकूट की खोज या आनुवंशिक कूट की खोज मैथाई, खुराना और निरनबर्ग ने सन उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में की थी। इतना लिख पाएंगे। ठीक है, और आनुवंशिक कूट का शब्दकोश, यानी कि जो शब्दकोश का मतलब कि किन शब्दों का, जिसे ये सभी क्या है, यही शब्दकोश है आनुवंशिक कूट का, तीन तीन क्षारकों का जो क्रम है यही जो है आनुवंशिक कूट का शब्दकोश है। तो इस शब्दकोश को किसने तैयार किया था, तो खुराना ने तैयार किया था। अगर पूछे आपसे कि आनुवंशिक प्रकूट या आनुवंशिक कूट का शब्दकोश किसने तैयार किया था, तो डेफिनेटली आप कह सकते हैं कि खुराना ने तैयार किया था। ठीक है, तो हम लोग जोड़ते जाएंगे इसे ना। ठीक है, तो पहले लिखेंगे कि आनुवंशिक कूट की खोज मैथाई, खुराना और निरनबर्ग ने उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में की थी तथा आनुवंशिक कूट का शब्दकोश, आनुवंशिक कूट का शब्दकोश खुराना ने तैयार किया था। अब बात आती है कि आनुवंशिक कूट होता क्या है। तो आप लिखेंगे यहाँ पर देखिए हमने साठ में लिखा, सब कुछ साठ में है, तो यहाँ पर आप, आप लिखेंगे जब भी डिटेल, डिटेल में लिखेंगे नंबर के हिसाब से। तो आनुवंशिक कूट क्या होता है, तो तीन नाइट्रोजन क्षारकों का वह अनुक्रम, तीन नाइट्रोजन क्षारकों का वह अनुक्रम जिन पर या जिस पर प्रोटीन के निर्माण के लिए अथवा अमीनो अम्ल के निर्माण के लिए सूचनाएँ निहित रहती हैं अथवा संदेश निहित रहते हैं, उन्हें आनुवंशिक कूट कहते हैं। फिर सुनिए, देखिए पूरा मतलब क्या है कि अगर किसी प्रकार का प्रोटीन बनाना हो या अमीनो अम्ल बनाना हो तो प्रोटीन बनाने के लिए चाहे अमीनो अम्ल बनाने के लिए तीन तीन नाइट्रोजन क्षारकों का क्रम होता है। उसी क्रम को हम क्या कहते हैं, आनुवंशिक कूट या आनुवंशिक कोड कहते हैं या जेनेटिक कोड भी है। इस, इसको पूछ सकता है आपसे परीक्षा में, जेनेटिक कोड क्या होता है। आनुवंशिक को इंग्लिश में बोलते हैं जेनेटिक, ठीक है। तो जेनेटिक कोड पूछे तब ये लिख पाएंगे आप लोग, ठीक है। तो तीन, अब देखिए याद करा रहे हैं आप लोगों को, कोई वर्ड उपयोग कर सकते हैं। तीन नाइट्रोजन क्षारकों का वह अनुक्रम जिस पर प्रोटीन के निर्माण के लिए अथवा न्यूक्लिक सॉरी अथवा अमीनो अम्ल के निर्माण के लिए सूचनाएं निहित रहती हैं या संदेश निहित रहते हैं, उसे आनुवंशिक कूट कहते हैं। कुल मिलाकर आप जानते हैं कि जो अमीनो अम्ल होते हैं कुल 20 प्रकार के होते हैं, जिसमें से जो दस होते हैं वो आवश्यक अमीनो अम्ल कहे जाते हैं और जो दस होते हैं वो अनावश्यक अमीनो अम्ल कहे जाते हैं। तो कुल बीसों प्रकार के अमीनो अम्ल के लिए बीसों बीसों प्रकार के अमीनो अम्ल के लिए कुल मिलाकर चौंसठ प्रकूट ही हैं, माने चौंसठ गो ही कोड हैं। यही चौंसठ कोड मिलकर हाई एक कोड हुआ है ना, हाई एक कोड हुआ इस तरह से, हाई एक कोड, एक कोड। तो तीन क्षारकों का क्रम देख रहे हैं आप लोग, है ना। तो कुल चौंसठ गो कोड हैं जो बीस अमीनो अम्ल को निर्मित करते हैं या बनाते हैं, ठीक है। तो तीन नाइट्रोजन क्षारकों का वह क्रम जिस पर प्रोटीन निर्माण के लिए सूचनाएं निहित रहती हैं, या फिर हम कह सकते हैं कि तीन नाइट्रोजन क्षारकों का वह क्रम जो प्रोटीन निर्माण के लिए आवश्यक होता है। बिल्कुल सिंपल, तीन नाइट्रोजन क्षारकों का वह क्रम जो प्रोटीन के निर्माण के लिए आवश्यक होता है आनुवंशिक कूट कहलाता है, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पर तीन तीन वो कोड हैं अमीनो अम्ल के निर्माण के लिए, ठीक है। तीन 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 क्षारकों जिसके adenine uracil guanine, guanine uracil guanine, है ना, यूरेसिल एडेनिन एडेनिन, समझ में आ रहा है इस तरह से। अब पूछा जाता है आपसे कि प्रारंभन कूट या प्रारंभक कूट कौन कौन से हैं या प्रकूट कौन कौन से हैं। प्रारंभक वाले यानी शुरू करने वाले, तो औग गौग क्या लिखेंगे, औग गुग, औग गुग, ठीक है, ए यू जी और जी यू जी, उग गुग, जो उग गुग हैं ये दोनों प्रारंभन प्रकूट हैं। समापन प्रकूट कौन कौन से होते हैं, तो उआ उगा उआग, उआ उगा उआग, है ना, uracil adenine adenine, uracil guanine adenine, इस तरह से ना। तो उआ यू ए ए, उगा यू जी ए, उआग, तो उआ उगा उआग ये जो है समापन प्रकूट हैं, ठीक है। आपको आनुवंशिक कूट का उत्तर मिल चुका होगा। और हम लोग देख, अगर बड़ा पूछेगा तो लिखेंगे हम लोग आनुवंशिक कूट की विशेषताएं। आनुवंशिक कूट की विशेषताएं, अगर विशेषता एक नंबर में है तो चारों पॉइंट को हम खाली पॉइंट वाइज ही लिख देंगे सीधे कि यह एक त्रिकूट होता है। दूसरा पॉइंट, यह एक अपराशित कूट होता है। तीसरा पॉइंट, यह अनव्यापी कूट होता है। चौथा पॉइंट, यह असंदिग्ध कूट होता है, ठीक।
इसका उत्तर मिल गया विशेषताओं का। अगर पूछता है दो नंबर या एक नंबर में तो डिटेल डिटेल में पूछता है तो हम लिखेंगे, डिफाइन करेंगे, ठीक है। जैसे हेडिंग वाइज, अब इसी को हेडिंग बना लेंगे। हेडिंग क्या रहेगा? पहला त्रिकूट, इसमें लिखेंगे आप लोग त्रिक वन तीन होता है। विशेषता हम लोग पढ़ रहे हैं, आनुवंशिक प्रकूट की विशेषता पढ़ रहे हैं, ठीक है। चार विशेषता है, एक दो तीन और ये चार विशेषता। तो और पूछता है एक नंबर दो नंबर में, तो चारों खाली नाम लिख देंगे कि यह त्रिकूट होता है, या यह अपराशित कूट होता है, या अनतिव्यापी कूट होता है, या असंदिग्ध कूट होता है। लेकिन पूछा डिटेल डिटेल में तो हम पूरा बढ़िया से डिफाइन करेंगे। तो पहला क्या है? त्रिकूट। त्रिक माने तीन होता है, तो आप बताएंगे इसमें कि तीन नाइट्रोजन, यह तीन नाइट्रोजन क्षारकों का क्रम होता है जिसे त्रिकूट कहते हैं। क्या कहेंगे आप लोग? यह तीन नाइट्रोजन क्षारकों का क्रम होता है जिसे त्रिकूट कहते हैं। पहला पॉइंट हो गया। सेकेंड गुण क्या होता है, दूसरी विशेषता क्या होती है? तो अपराशित कूट या अपह्रासिता या अपभ्रष्टता। इसमें क्या होता है कि एक ही अमीनो अम्ल के लिए एक से अधिक कूटों का प्रयोग हो सकता है। एक अमीनो अम्ल के लिए एक से अधिक कोडों का हम प्रयोग कर सकते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं, इसी गुण को हम क्या कहते हैं, अपह्रासिता कहते हैं या अपभ्रष्टता कहते हैं। और ऐसे कूटों को हम क्या बोलते हैं, अपह्रासित कूट कहते हैं। जैसे आर्जिनिन है, आर्जिनिन एक ही अमीनो अम्ल है, तो इस एक अमीनो अम्ल के लिए यह कोड भी हो सकता है, यह कोड भी हो सकता है और यह कोड भी हो सकता है। माने एक अमीनो अम्ल के लिए एक से अधिक कूटों का प्रयोग हो सकता है। बस ये लिखना है आप लोगों को कि एक अमीनो अम्ल के लिए एक से अधिक कूटों का प्रयोग हो सकता है। इसी को हम क्या कहते हैं, अपह्रासित कूट कहते हैं या फिर अपह्रासिता कहते हैं। अब है थर्ड अनतिव्यापी कूट। अनतिव्यापी कूट का मतलब यह क्या होता है कि प्रकूट के एक ही अक्षर का प्रयोग दो विभिन्न प्रकूटों में नहीं किया जा सकता है। फिर सुनिए, प्रकूट के जो कोड है उस कोड के एक ही अक्षर का जो प्रयोग है वो हम दो अलग-अलग प्रकूटों में नहीं कर सकते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, अनतिव्यापी कूट कहते हैं। जैसे ए यू जी है और जी यू जी है, तो ए यू जी को हम खाली ए यू जी के रूप में ही लिख सकते हैं और जी यू जी को हम खाली जी यू जी के रूप में ही लिख सकते हैं, हम उसको बदल नहीं सकते। जैसे कि जी यू जी है तो यू जी जी नहीं लिख सकते, चाहे जी जी यू नहीं लिख सकते, ठीक है। जैसे आप देखिए ए यू जी है तो ए जी यू नहीं लिख सकते हम लोग, न यू ए जी लिख सकते। समझ में आ रहा है? यानी कहने का मतलब है कि किसी प्रकूट का जो अक्षर है उसको हम केवल उसी के रूप में लिख सकते हैं, दो अलग-अलग कोड के रूप में नहीं लिख सकते हैं, ठीक है। यानी कि इसको हम इसी के रूप में लिख सकते हैं, इसको हम इसी के रूप में लिख सकते हैं। यानी कि ए यू जी को ए यू जी के रूप में लिख सकते हैं, जी यू जी को जी यू जी के रूप में ही लिख सकते हैं। इसका मतलब समझ आ रहा है आप लोगों को? फिर से बता रहे हैं आप लोगों को, यानी कहने का मतलब है कि प्रकूट के एक ही अक्षर का प्रयोग दो अलग-अलग कोडों में हम नहीं कर सकते हैं, इसको हम कहते हैं अनंतव्यापी कूट। नेक्स्ट है असंदिग्ध कूट, यानी कि जो अनुवांशिक कोड होता है वह असंदिग्ध, असंदिग्ध कूट होता है।
इसमें क्या होता है कि यह एक निश्चित अमीनो अम्ल को ही कूट करता है, यानी कि जो कोड होता है, जो आनुवंशिक कूट होता है, यह एक निश्चित अमीनो अम्ल को ही कूट करता है, माने कोडित करता है। इसका मतलब क्या होता है कि ये जो अगर इसमें से देखें हम लोग तो ये खाली किसको कोड करेगा, आर्जिनिन को ही, यानी एक ही अमीनो अम्ल को, और जो उन्नीस अमीनो अम्ल हैं उनके लिए ये कोड नहीं रहेगा। समझ में आ रहा है? यानी कि एक जो कोड होता है, जो आनुवंशिक कोड होता है, वह एक विशेष अमीनो अम्ल को ही कोडित कर सकता है, कूटित कर सकता है। ठीक है, दूसरे अमीनो अम्ल को कोडित नहीं कर सकता। यानी कि ये जो जी सी जी ए है तो यह केवल और केवल खाली आर्जिनिन ही बना सकता है और बाकी उन्नीस जो अमीनो अम्ल है उनको नहीं बना सकता, उनको कोडित नहीं कर सकता। ठीक है, तो ये आनुवंशिक कूट के जो प्रश्न बनने वाले थे सब खत्म हो चुके हैं। ठीक है, अब हम लोग पढ़ते हैं कोडान और एंटीकोडान में अंतर। कोडान और एंटीकोडान में अंतर पढ़ते हैं। ठीक है, रुकिए देखिए एक मिनट, लग रहा है कि आवाज़ अच्छा आवाज़ जा रही है। ठीक है, तो हम लोग पढ़ेंगे कोडान और एंटीकोडान में अंतर। ठीक है, तो कोडान देखिए पहला अंतर क्या होता है, कोडान जो होता है यह एम आर एन ए पर उपस्थित तीन नाइट्रोजन क्षारकों का क्रम होता है। हम लोग शार्ट में पढ़ रहे हैं, आप सही से लिखेंगे डिटेल में परीक्षा में। कोडान क्या होता है, और प्रश्न ये भी आता है कोडान कहाँ पाए जाते हैं, जो कोडान होते हैं वो एम आर एन ए पर पाए जाते हैं। पूछता है एंटीकोडान कहाँ पाए जाते हैं, तो टी आर एन ए पर। एम मतलब मैसेंजर आर एन ए, संदेशवाहक आर एन ए, या उसी को हम बोलते हैं दूत आर एन ए, क्योंकि जो मैसेज पहुँचाते हैं उसको दूत बोलते हैं। ठीक है, तो मैसेंजर आर एन ए, संदेशवाहक आर एन ए या दूत आर एन ए पर होता है कोडान, और ट्रांसफर आर एन ए या स्थानांतरण आर एन ए पर होता है एंटीकोडान। ठीक है, तो हम चलिए अंतर पे देखते हैं, अंतर क्या होता है। तो यह जो होता है कोडान, यह जो होता है यह मैसेंजर यानी कि एम आर एन ए पर उपस्थित तीन नाइट्रोजन क्षारकों का क्रम होता है। इसमें लिखेंगे कि यह टी आर एन ए पर उपस्थित तीन नाइट्रोजन क्षारकों का क्रम होता है। ठीक, पहला अंतर हो गया। सेकेंड अंतर, यह डीएनए के सांचा सूत्र का पूरक होता है। कोडान जो होता है यह डीएनए के सांचा सूत्र का पूरक। सांचा सूत्र का मतलब यह होता है कि जिस सूत्र से डीएनए के जिस दो सूत्र होते हैं डीएनए के डीएनए के दो सूत्र होते हैं, तो जिस सूत्र पर आसानी से अनुलेखन हो जाता है, ठीक है, उसी को हम कहते हैं सांचा सूत्र। दोनों में से जिस सूत्र का अनुलेखन होना शुरू हो जाता है, जिस, जिसका जिस सूत्र पर अनुलेखन आसानी से होने लगता है, उसको हम बोलते हैं सांचा सूत्र। ठीक है, तो यह डीएनए के सांचा सूत्र का पूरक होता है, और ये क्या होता है, यह कोडान या एमआरएनए का पूरक होता है। ठीक है, यह डीएनए, दूसरा पॉइंट हो गया, दूसरा अंतर कि यह डीएनए के सांचा सूत्र का पूरक होता है, यह कोडान या एमआरएनए का पूरक होता है। इसमें लिखें तीसरा पॉइंट, तो यह डीएनए एवं एमआरएनए में उपस्थित होता है, यह टीआरएनए में उपस्थित होता है। तीन अंतर हो गया। चौथा अंतर, यह किसी भी पॉलीपेप्टाइड में अमीनो अम्ल की स्थिति का पता लगाता है।
यह किसी भी पॉलीपेप्टाइड में अमीनो अम्ल की स्थिति का पता लगाता है। और इसमें देखें तो अनुवादन के दौरान, अनुवादन के दौरान यह अमीनो अम्ल को उसी स्थान पर ले जाने में सहायक होता है। यानी जब अनुवादन की क्रिया शुरू होनी होती है तो अनुवादन के दौरान जो अमीनो अम्ल होते हैं उनको जहाँ पर अनुवादन शुरू होना होता है, जहाँ से अनुवादन की प्रक्रिया शुरू होनी होती है, उसी स्थान पर अमीनो अम्ल को ले जाने में सहायता प्रदान करते हैं जो एंटीकोडॉन होते हैं। ठीक है, तो इसी को हम लिखें कि अनुवादन के दौरान यह अमीनो अम्ल को उसी स्थान पर, माने कि जहाँ पर अनुवादन शुरू होना होता है उसी स्थान पर ले जाने में सहायक होते हैं। ठीक है, बस इतना आपका अंतर हो गया। और यहाँ पर अनुवादन देखने के अनुवादन क्या होता है तो देखिए आप जानिएगा यहाँ से कि जो डीएनए होता है, अगर डीएनए से, अगर डीएनए से डीएनए का निर्माण होता है, अगर डीएनए से डीएनए का निर्माण होता है तो इस क्रिया को हम बोलते हैं प्रतिकृतिकरण। क्या बोलते हैं? प्रतिकृतिकरण। अगर डीएनए से डीएनए का निर्माण होता है तो डीएनए से डीएनए के निर्माण की क्रिया को हम क्या कहते हैं? द्विगुणन बोलते हैं या प्रतिकृतिकरण कहते हैं। और जब डीएनए से आरएनए का निर्माण होता है तो डीएनए से आरएनए के निर्माण की क्रिया को हम बोलते हैं अनुलेखन। ठीक है, डीएनए से आरएनए के निर्माण की क्रिया को हम क्या बोलते हैं? अनुलेखन। और आरएनए से प्रोटीन के निर्माण की क्रिया को हम क्या बोलते हैं? अनुवादन। याद रखिएगा आप लोग। ठीक है, तो जब डीएनए से डीएनए बनेगा तो डीएनए से डीएनए के निर्माण क्रिया को हम क्या बोलते हैं? द्विगुणन या प्रतिकृतिकरण। डीएनए से आरएनए के निर्माण क्रिया को हम क्या बोलते हैं? तो अनुलेखन। डीएनए से आरएनए के निर्माण क्रिया को अनुलेखन बोलते हैं। और आरएनए से प्रोटीन के निर्माण क्रिया को हम क्या बोलते हैं? अनुवादन। ठीक है, अनुवादन। तो ये अंतर हो गया और कुछ पॉइंट भी हो गए। नेक्स्ट हम चलते हैं आगे। अब हम लोग पढ़ते हैं हेट्रोक्रोमेटिन और यूक्रोमेटिन में अंतर। पूछता परीक्षा में कि हेट्रोक्रोमेटिन और यूक्रोमेटिन में अंतर क्या होता है, तो पहले हम जान लेते हैं कि हेट्रोक्रोमेटिन और यूक्रोमेटिन होता क्या है। देखिए दो वर्ड जुड़ा है, पर क्रोमेटिन जुड़ा हुआ है यानी क्रोमोसोम से संबंधित है। क्रोमेटिन मतलब क्रोमोसोम से संबंधित है और क्रोमोसोम को हम बोलते हैं हिंदी में गुणसूत्र बोलते हैं। इसमें देखिए क्रोमेटिन जुड़ा है, क्रोम शब्द जुड़ा हुआ है, है ना, तो क्रोम या क्रोमोसोम से जुड़ा हुआ शब्द है, तो क्रोमोसोम मतलब गुणसूत्र होता है, यानी गुणसूत्र से ये भाग जुड़ा हुआ है। तो हम पहले जानते हैं कि हेट्रोक्रोमेटिन क्या होता है और यूक्रोमेटिन क्या होता है। तो हेट्रोक्रोमेटिन का मतलब ये, देखिए पहले चल रहा है कि नहीं वीडियो, और ठीक है चल रहा है, तो देखिए चल रहा है ना, रुका हुआ है, चल रहा है, ठीक है। तो इसमें देखिए होता क्या है हेट्रोक्रोमेटिन। तो हेट्रोक्रोमेटिन में क्या होता है कि जब हम गुणसूत्र को अभिरंजित करते हैं, अभिरंजित करने के लिए हम विशेष प्रकार के रंग का या डाई का प्रयोग करते हैं। एग्जाम्पल ले रहे हैं, जैसे गुणसूत्र अभिरंजक में एग्जाम्पल ले रहे हैं, जैसे एसिटोकार्मिन हो गया, जाइम्स हो गया। तो एसिटोकार्मिन क्या है, गुणसूत्र को रंगने वाला अभिरंजक है, डाई है।
है ना। या हम ले लें जाइम्स, जाइम्स भी क्या है, गुणसूत्र को रंगने के लिए, प्रश्न ये नहीं आता है, ठीक है। तो हम चलते हैं हेटेरोक्रोमेटिन क्या होता है। तो गुणसूत्र का, यानी कि जब हम गुणसूत्र को अभिरंजित करते हैं तो गुणसूत्र को अभिरंजित करने पर गुणसूत्र का जो भाग गहरा अभिरंजित होता है, माने गहरा रंग आता है, उसको हेटेरोक्रोमेटिन कहते हैं। और गुणसूत्र का जो भाग हल्का अभिरंजित होता है, माने हल्का रंग आता है, उसको यूक्रोमेटिन कहते हैं। समझ में आ रहा है? फिर से बता रहे हैं आप लोगों को, गुणसूत्रों को अभिरंजित करने पर गुणसूत्र का जो भाग चाहे जितना भाग गहरा अभिरंजित होता है उसे हेटेरोक्रोमेटिन कहते हैं, और गुणसूत्र का जो भाग चाहे जितना भाग हल्का अभिरंजित होता है उसे यूक्रोमेटिन कहते हैं, ठीक है। अब अंतर देखते हैं हम लोग हैं। तो अंतर पहला क्या हो जाएगा इसमें से कि इसमें डीएनए अधिक मात्रा में उपस्थित होते हैं और इसमें डीएनए जस्ट इसका उल्टा, जस्ट इसका उल्टा, इसमें डीएनए अधिक मात्रा में उपस्थित होते हैं, इसमें डीएनए कम मात्रा में उपस्थित होते हैं, ठीक है। यह गुणसूत्र का अत्यधिक संगठित भाग होता है। संगठित मतलब कि पूरा घन घन होते हैं, गुणसूत्र में सटे रहते हैं, इस तरह से जाल के रूप में, इस तरह से, इस तरह से पूरा एकदम सघन रहते हैं गुणसूत्र, है ना। तो यह जो होता है गुणसूत्र का अत्यधिक संघनित भाग होता है, माने पूरा घन भाग होता है, और यह गुणसूत्र का कम संघनित या फैला हुआ भाग होता है, ठीक है, यानी कि दूर दूर रहेगा, इस तरह से गुणसूत्र थोड़े दूर दूर रहेंगे, ठीक है, समझ में आ रहा है यहाँ से। तो यह गुणसूत्र का अत्यधिक संघनित भाग होता है और यह गुणसूत्र का कम संघनित या फैला हुआ भाग होता है। तीसरा पॉइंट, यह भाग अनुलेखन के लिए निष्क्रिय होता है, माने अनुलेखन सही से इस पर नहीं हो पाता। किस भाग पर? हेटेरोक्रोमेटिन भाग पर, ठीक है। अनुलेखन ये बताया आप लोगों को, अनुलेखन क्या होता है? जब डीएनए से बनता है आरएनए तो उस क्रिया को हम बोलते हैं अनुलेखन, यानी कि यह भाग जो होता है अनुलेखन के लिए, माने कि आरएनए के निर्माण के लिए निष्क्रिय होता है, माने कि सही, माने अच्छा नहीं होता है, इस पर अनुलेखन हो ही नहीं पाता है। और यहाँ पर देखें तो इसका जस्ट उल्टा निष्क्रिय तो क्या हो जाएगा, सक्रिय हो जाएगा, यानी कि यह भाग या हेटेरोक्रोमेटिन वाला जो भाग होता है यह अनुलेखन के लिए या अनुलेखन की दृष्टि से सक्रिय होता है, ठीक। चौथा अंतर, गुणसूत्र अभिरंजकों से यह भाग गहरा रंगता है, माने कि जब अभी बताया आप लोगों को कि इसको जब रंगेंगे अभिरंजकों से तो यह भाग गहरा रंग आता है और यह भाग हल्का रंग आता है, ठीक है। तीसरा अंतर हो गया, चौथा हो गया ना, पांचवा, पांचवा देखते हैं। तो इस भाग में डीएनए का द्विगुणन, मैं मानता आपको कि जब डीएनए से डीएनए बनता है तो उसको हम बोलते हैं डीएनए द्विगुणन या डीएनए प्रकृतिकरण, प्रतिकृतिकरण। तो यह भाग डीएनए द्विगुणन से, यानी इस भाग में डीएनए द्विगुणन देर से होता है और इस भाग में डीएनए द्विगुणन शीघ्रता से होता है, माने जल्दी होता है, क्योंकि दूर दूर है आसान से द्विगुणन हो जाएगा, इसमें सटे हुए हैं दिक्कत होगा। तो अंतर देखिए, पहला अंतर क्या हो जाएगा, इसमें डीएनए अधिक मात्रा में पाए जाते हैं, इसमें डीएनए कम मात्रा में पाए जाते हैं।
यह गुणसूत्र का अधिक संघनित भाग होता है, यह गुणसूत्र का कम संघनित या फैला हुआ भाग होता है। यह भाग अनुलेखन के लिए निष्क्रिय होता है, यह भाग अनुलेखन के लिए सक्रिय होता है। गुणसूत्र रंजकों से रंग, रंगने पर यह भाग गहरा रंगता है और गुणसूत्र रंजकों से रंगने पर यह भाग हल्का रंगता है। इस भाग में डीएनए द्विगुणन देर से होता है और इस भाग में डीएनए द्विगुणन शीघ्रता से होता है। यह हो गया हमारा अंतर। कभी कभी ये पूछ देता है कि गुणसूत्र का निर्माण किससे किससे होता है, तो गुणसूत्र का निर्माण हेटेरोक्रोमेटिन और यूक्रोमेटिन दोनों के मिलने से होता है। ठीक है, क्योंकि दोनों क्या है, डीएनए ही है, दोनों दोनों जो है गुणसूत्र ही है। ठीक है, क्रोमोसोम का ही भाग है। तो हम सीधे कह सकते हैं कि हेटेरोक्रोमेटिन और यूक्रोमेटिन दोनों से होता है किसका निर्माण, गुणसूत्र का निर्माण। ठीक है, एक नंबर में पूछता है कि एक्सान और इंट्रान से आप क्या समझते हैं। तो एक्सान क्या होता है, तो हम बताएं आप लोगों को कि जो यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं, यूकैरियोटिक कोशिकाओं के डीएनए पर उपस्थित वह क्रियाशील खंड जिस पर प्रोटीन के निर्माण के लिए कोड होता है उसे एक्सान कहते हैं, और जिस पर प्रोटीन निर्माण के लिए कोई कोड नहीं होता है उसे इंट्रान कहते हैं। बस उत्तर आपका मिल चुका है, इतना बहुत इतना बहुत काफ़ी है। एक्सान क्या होता है, तो यूकैरियोटिक कोशिकाओं के डीएनए पर उपस्थित वह क्रियाशील खंड जिस पर प्रोटीन के निर्माण के लिए चाहे प्रोटीन के संश्लेषण के लिए कोड होता है उसे एक्सान कहते हैं। और अब उसको लिखना चाहेंगे तो बस क्या करना है, जिस पर कोई कोड नहीं होता, सेम वही परिभाषा रहेगी, बस लास्ट में क्या लिखना है, जिस पर कोई कोड नहीं होता उसे इंट्रान कहते हैं। बता रहे हैं आप लोगों को कि यूकैरियोटिक कोशिकाओं में कोशिकाओं के डीएनए पर उपस्थित वह क्रियाशील खंड जिस पर प्रोटीन के निर्माण के लिए कोड होता है उसे एक्सान कहते हैं, और यूकैरियोटिक कोशिकाओं के डीएनए पर उपस्थित वह खंड, वह क्रियाशील खंड जिस पर प्रोटीन निर्माण के लिए कोई कोड नहीं होता है वह इंट्रान कहलाता है, चाहे उसे इंट्रान कहते हैं। ठीक है, बस। अब हम लोग पढ़ते हैं लक्षण प्रारूप, जिसको हम कहते हैं फिनोटाइप। इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं लक्षण प्रारूप, इंग्लिश में बोलते हैं फिनोटाइप। और दूसरा पढ़ते हैं हम लोग जीनोटाइप, इसको हम बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में बोलते हैं जीन प्रारूप। दोनों पढ़ते हैं। पूछता है कभी कभी एक नंबर में टिप्पणी लिखने के लिए जीनोटाइप क्या होता है, फिनोटाइप क्या होता है, या फिर जीनोटाइप से क्या समझते हैं, फिनोटाइप से क्या समझते हैं। ठीक है, तो पहले जानते हैं फिनोटाइप क्या होता है। तो किसी जीवधारी के, यानी किसी जीव के, है ना, या किसी जीवधारी के बाह्य स्वरूप को हम क्या कहते हैं, फिनोटाइप लक्षण कहते हैं। बाह्य स्वरूप मतलब रंग, रूप, आकार, स्वभाव। ठीक है, यानी जिसको हम देख पाए, रंग हम देख पाते हैं, लाल, हरा, नीला, पीला, करिया है, गोर है, सांवला है, रूप उसका बहुत खूबसूरत है, बदसूरत है, सुंदर है, आकार उसका मोटा है, पतला है, जैसे हम है मोटा, मोटा है, पतला है, चौड़ा है, स्वभाव उसका बहुत गोसेल स्वभाव का है, बहुत नरम स्वभाव का है, बहुत मीठा बोलता है। तो ये सभी चीज़ जो हम देख पाते हैं, महसूस कर पाते हैं, वही क्या कहलाता है, उसका फिनोटाइप लक्षण कहलाता है। और जीनोटाइप का मतलब क्या होता है कि किसी जीवधारी की कोशिका में पाई जाने वाली जीन संरचना को हम क्या कहते हैं, जीनोटाइप कहते हैं। फिर सुनिए आप लोग, किसी जीवधारी के जीन संरचना, सॉरी, किसी जीवधारी की कोशिका में पाई जाने वाली जीन संरचना को हम क्या कहते हैं, उसका जीनोटाइप कहते हैं। अब कोशिका दिखाई दे नहीं रही है इसके अंदर की कौन सी कोशिका है और कोशिका में कौन सा जीन है, तो इसको हम देख नहीं सकते, लेकिन इन सबको हम देख सकते हैं, ठीक है। फिर से सुनिए, फिनोटाइप क्या होता है, तो किसी जीवधारी के बाह्य स्वरूप को जी फिनोटाइप कहते हैं, जैसे रंग रूप आकार स्वभाव। और किसी जीवधारी की कोशिका में पाई जाने वाली जीन संरचना को जीनोटाइप कहते हैं। अब प्रश्न पूछता है परीक्षा में कि एक संकर संकरण में या एक संकर क्रॉस में द्वितीय पीढ़ी में फिनोटाइप अनुपात क्या होता है और जीनोटाइप अनुपात क्या होता है। तो याद रखिएगा आप लोग कि एक संकर संकरण में चाहे एक संकर क्रॉस में, ठीक है, दूसरी पीढ़ी में जो फिनोटाइप फिनोटाइप जो अनुपात होता है वो होता है तीन संबंधे एक होता है, ठीक है। क्या होता है, तीन संबंधे एक होता है, याद रखिएगा। और आपसे ये पूछे कि एक संकर संकरण में द्वितीय पीढ़ी में, द्वितीय पीढ़ी की बात कर रहे हैं, एक संकर संकरण में द्वितीय पीढ़ी में जीनोटाइप अनुपात क्या होता है, तो one is to two is to one होता है, याद रखिएगा, one is to two is to one होता है, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है। तो एक संकर संकरण में दूसरी पीढ़ी में फिनोटाइप अनुपात क्या होता है, तीन संबंध एक होता है। जीनोटाइप अनुपात क्या होता है, एक संबंध दो संबंध एक होता है। अगर आपसे पूछते कि द्विगुण संकरण में या द्विसंकर संकरण में चाहे द्विसंकर क्रॉस में द्वितीय पीढ़ी में फिनोटाइप अनुपात क्या होता है, तो याद रखिएगा नौ संबंधे तीन संबंधे तीन संबंधे एक अनुपात होता है। क्या होता है, नौ संबंधे तीन संबंधे तीन संबंधे एक, कौन, फिनोटाइप, किसमें, द्विसंकर संकरण में द्वितीय पीढ़ी में, ठीक है। अगर आप पूछते यहाँ से कि द्विसंकर संकरण में चाहे द्विगुण संकरण में दूसरी पीढ़ी में जीनोटाइप अनुपात क्या होता है, तो हमने आपको बताया था ट्रिक एक ठो कि पढ़वा याद रखिएगा, बारह एकम बारह, बारह एकम बारह और बारह चौबीस, ठीक है, बारह एकम बारह और बारह चौबीस, बस बीच में अनुपात इस तरह से आप लोग लगा दीजिएगा, बीच में अनुपात इस तरह से आप लोग लगा दीजिएगा, तो ये हो जाएगा आपका दूसरी, है ना, सब दूसरी अनुपात जब भी पूछेगा दूसरी पीढ़ी का ही पूछेगा आपसे, और जीनोटाइप पूछेगा फिनोटाइप पूछेगा, एक संकर संकरण का चाहे संकर किसी का पूछ दे, कैसे पूछ दे, आप हल कर पाएंगे, लिख पाएंगे, ठीक है। बस आज के लिए इतना ही, बहुत ज़्यादा रात हो गई है ना, बारह बज गया।